नमस्कार, मैं अजय कुमार। आप खुद सोचिए कि देश की बदनामी कब होती है। क्या देश की बदनामी तब होती है जब सरकार के बेकार कामकाज के चलते देश बर्बादी के रास्ते पर चल निकल पड़ता है, या तब होती है जब देश को बर्बादी के रास्ते से बचाने के लिए खामियों को सच की तरह पेश किया जाता है? Rahul Gandhi ने Cambridge विश्वविद्यालय में नरेंद्र मोदी से ठीक उल्टी शैली में, यानी बिना झूठे घमंड के मौजूदा वक्त की खामियों को उजागर करते हुए नरेंद्र मोदी के दौर में देश के लोकतंत्र की दुर्गति पर भाषण दिया तो भाजपा की तरफ से केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने प्रतिक्रिया दी कि Rahul Gandhi ने विदेश की धरती पर जाकर देश को बदनाम करने का काम किया है। इसी तरह से भाजपा की तरफ से कई नेताओं ने बयान दिया जिनके मुताबिक Rahul Gandhi के भाषण ने आबाद भारत को बर्बाद भारत बताया है। तो चलिए इसी को संदर्भ बनाकर दुनिया भर के तमाम वैश्विक मानकों पर देखते हैं कि नरेंद्र मोदी के दौर में भारत का क्या हाल रहा है। भारत आबाद होने के रास्ते पर चल रहा है या बर्बाद होने के? भारत की असली बदनामी का कारण मोदी सरकार का कामकाज है या Rahul Gandhi का Cambridge में दिया गया भाषण? प्रति व्यक्ति आमदनी से शुरू करते हैं। भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। प्रति व्यक्ति आमदनी के हिसाब से देखा जाए तो दुनिया के एक सौ चौरानवे देशों के बीच एक सौ चौवालीसवें पायदान पर खड़ी है। करंट प्राइस के आधार पर साल 2021 की प्रति व्यक्ति आमदनी एक लाख पैंतालीस हजार सालाना के आसपास थी, यानी महीने की आमदनी मुश्किल से बारह से तेरह हजार के आसपास थी। अब इसमें अगर यह भी जोड़ दिया जाए कि भारत दुनिया के सबसे अधिक आर्थिक असमानता वाला देश है, टॉप 10% अमीरों के पास देश की 77% संपत्ति है, तब स्थिति और भयानक दिखती है। पता चलता है कि 90% आबादी महीने में मुश्किल से दस हजार रुपए भी नहीं कमा पा रही है। इस जगह से खड़ा होकर देखेंगे तो सरकार के कामकाज में ऐसी तमाम खामियां दिखाई देंगी जो देश को आबाद करने की बजाय बदनाम करने से जुड़ी हुई हैं। भुखमरी पर पेश होने वाली ग्लोबल हंगर रिपोर्ट में भारत दुनिया के 121 देशों के बीच में 107वें पायदान पर खड़ा है। इस रिपोर्ट में श्रीलंका, म्यांमार, बांग्लादेश, नेपाल भी भारत से आगे हैं। दो साल से भारत सरकार इस रिपोर्ट को यह कहकर खारिज कर रही है कि भुखमरी को मापने का तरीका ठीक नहीं है। भुखमरी की रिपोर्ट में इतने पीछे होने का मतलब यह है कि समुचित मात्रा में खाना मिलने, ऊंचाई के मुताबिक वजन होने, उम्र के मुताबिक ऊंचाई होने और पांच वर्ष से कम बच्चों की मृत्यु की संख्या के मामले में भारत की स्थिति दुनिया के तकरीबन 106 मुल्कों से बदतर है। ध्यान दीजिएगा कि यह स्थिति तब है जब भारत में 80 करोड़ लोगों को भारत सरकार दो वक्त का मुफ्त में खाना देती है। इस योजना के बाद भी भुखमरी के मामले में भारत की इतनी बड़ी बदहाली बताती है कि भारत की बहुत बड़ी आबादी का जीवन यापन को ठीक करने में सरकार पूरी तरह से असफल साबित हुई है। अब आप खुद सोचिए कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स में 107वें पायदान पर होना विदेशी धरती पर भारत की बदनामी का कारण है या Rahul Gandhi का भाषण।
क्या भुखमरी के ऐसे हालात पर दुनिया भारत को आबाद देश कहेगी या बर्बाद देश? साल 2022 में प्रकाशित ग्लोबल प्रेस फ्रीडम रैंकिंग में भारत दुनिया के 180 देशों के बीच 150वें पायदान पर मौजूद था, जबकि साल 2016 में भारत की रैंकिंग 133वीं हुआ करती थी। साल 2020 में भारत 142वें पायदान पर मौजूद था। तब इस रिपोर्ट में जिक्र किया गया था कि पत्रकारिता की दुनिया में भारत बैड यानी खराब कैटेगरी वाले देश में आता है। पत्रकारों के लिए भारत दुनिया के सबसे खतरनाक देशों में से एक है। इसी रिपोर्ट ने जिक्र किया था कि साल 2014 में नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री बनने के बाद पत्रकारों पर हिंसा के मामले लगातार बढ़ते चले गए हैं। मीडिया संस्थान राजनीतिक पक्षधरता का खुलेआम इस्तेमाल करते हैं। सरकार अपना नैरेटिव गढ़ने के लिए मीडिया संस्थानों पर हजारों करोड़ रुपया सालाना खर्च कर रही है। मीडिया पर एक खास वर्ग का मालिकाना हक लगातार बढ़ते चला जा रहा है। यह भारत में मीडिया संकट की स्थिति को दर्शाता है। Global फ्रीडम इंडेक्स में जब भारत की ऐसी स्थिति है तो आप खुद ही बताइए कि इस विदेशी रिपोर्ट में भारत की बदनामी का असली कारण क्या है। भारत की बदनामी किसके वजह से हो रही है? नरेंद्र मोदी के कामकाज की वजह से हो रही है या Cambridge में Rahul Gandhi के भाषण की वजह से? ज्यादा दूर नहीं जाना है, Rahul Gandhi के भाषण पर ही मुख्य धारा के तमाम टीवी चैनलों के प्रोग्राम की हेडिंग देखिए, आपको पक्षधरता साफ-साफ दिखेगी। भारत महान, राहुल करे बदनाम। दुनिया बोले भारत आबाद, राहुल क्यों बोले भारत बर्बाद? विदेश में देश का अपमान क्यों? इस तरह की खबर या हेडिंग क्या भारत के आबाद होने की कहानी बताती है या बर्बादी की कहानी बताती है? दुनिया भर के औरतों के हालात पर ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट पेश की जाती है। औरतों की राजनीतिक भागीदारी, आर्थिक हैसियत, शिक्षा का स्तर, स्वास्थ्य और संघर्ष को पैमाना बनाकर यह रिपोर्ट तैयार की जाती है। इस रिपोर्ट में भारत दुनिया भर के 146 देशों के बीच 135वें पायदान पर खड़ा है। भारत में औरतों के इस बुरे हालात से दुनिया में पैदा होने वाली बदनामी के लिए क्या Rahul Gandhi का भाषण जिम्मेदार हो सकता है या मोदी सरकार का कामकाज? स्वास्थ्य, शिक्षा और जीवन स्तर जैसे तकरीबन 10 बुनियादी पैमानों को आधार बनाकर के global multi level poverty index निकाली जाती है। मल्टी लेवल पॉवर्टी के अंतर्गत भारत में तकरीबन 22 करोड़ लोग आते हैं। यह संख्या कम नहीं है, बल्कि दुनिया भर में सबसे ज्यादा है। अर्थशास्त्रियों का कहना है कि यह संख्या इससे भी ज्यादा हो सकती है। अब आप ही बताइए कि अगर बदहाली बदनामी का कारण बनती है तो दोषी Rahul Gandhi का भाषण होना चाहिए या Anurag Thakur की पार्टी का कामकाज। सांप्रदायिक तनाव के मामले में पीयू रिसर्च के मुताबिक सोशल हॉस्टिलिटी इंडेक्स में India का स्कोर मैक्सिमम पॉसिबल स्कोर 10 में 9.4 है। भारत सामुदायिक शत्रुता के मामले में बांग्लादेश, इजिप्ट, पाकिस्तान, नाइजीरिया के साथ वेरी हाई कैटेगरी वाले देश में शामिल है। जिन सवालों के आधार पर यह रिपोर्ट तैयार की जाती है, उन सवालों में पूछा जाता है कि क्या धार्मिक आधार पर भेदभाव होता है, क्या धार्मिक आधार पर कट्टरता को सहन करना पड़ता है? क्या धार्मिक आधार पर डराया धमकाया जाता है? क्या धार्मिक आधार पर भीड़ गोलबंद होकर के हिंसक कामों को उकसावा देती है? इन सारे सवालों पर मिले जवाबों के आधार पर भारत दुनिया के सबसे ज्यादा कट्टर मुल्कों में शामिल है। ऐसी परिस्थिति किसने बनाई है? सोचिए कि ऐसे बुरे हाल के लिए कौन जिम्मेदार है, Rahul Gandhi का भाषण या केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर का गोली मारे सालों को, देश के गद्दारों को जैसा बयान। क्या देश में नफरत के बीज वो लोग बो रहे हैं जो सच को परोसते हैं, या वे लोग बो रहे हैं जिनकी पार्टी अनुराग ठाकुर जैसे लोगों से मिलकर बनी है? इसी तरह के तमाम ग्लोबल इंडेक्स का हिसाब किताब देखते चलिए। इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स के मामले में भारत 2014 में 25वें नंबर पर आता था। 2022 में लुढ़क कर दुनिया के 55 देशों के बीच 42वें नंबर पर पहुंच गया है। यानी भारत की तरफ से मानव कल्याण के लिए नई चीजें पहले से भी कम बनाई जा रही हैं। नरेंद्र मोदी के भाषणों में आपने स्मार्ट सिटी का नाम खूब सुना होगा। साल 2015 में नरेंद्र मोदी ने ऐलान किया था कि अगले पांच साल में भारत के 100 शहरों को स्मार्ट सिटी में तब्दील कर दिया जाएगा। साल 2015 के बाद पांच साल यानी साल 2020 कंप्लीट हो चुका है। नरेंद्र मोदी ने इसके बारे में बात करनी ही बंद कर दी है। साल 2019 से ग्लोबल स्मार्ट सिटी की गणना शुरू हुई। इसमें भारत की तरफ से बेंगलुरु, दिल्ली, मुंबई और हैदराबाद को शामिल किया गया। बेंगलुरु तब उन्नासीवें पायदान पर था, अब लुढ़क करके तिरानवे पायदान पर पहुंच चला है। मुंबई अठहत्तरवें पायदान पर था, अब लुढ़क करके नब्बेवें पायदान पर पहुंच चला है। दिल्ली अड़सठवें पायदान पर था, अब लुढ़क करके नवासी पायदान पर चल पड़ा है और हैदराबाद सड़सठ से बयानवे नंबर पर चला गया है। सरकार के कारिंदे यह हकीकत तो आपको बताएंगे नहीं, उल्टा अगर सच की आवाज थोड़ी तेज हुई तो भारत पर हमला और बदनामी कहकर खारिज करने लगते हैं। आप सोचिए कि एक सजग नागरिक होने के नाते आपको क्या चाहिए। दुनिया के तमाम देशों की सरकारों के जरिए दुनिया में जितनी बार इंटरनेट बंद किया गया, उसका आधे से ज्यादा हिस्सा मोदी सरकार के इंटरनेट बंद करने के आदेश से जुड़ा है। वह उस देश का हाल है जहां के नेता खुद को मदर ऑफ डेमोक्रेसी कहलवाने के लिए बेताब रहते हैं। रूल ऑफ लॉ यानी कि कानून के शासन के हालात को देखिए। भारत में इसके अनगिनत उदाहरण हैं जो यह बताते हैं कि इन्वेस्टिगेशन एजेंसियां इन्वेस्टिगेशन के नाम पर वही करती हैं जो सरकार उनसे करवाने के लिए कहती है। अब Pegasus का मामला ही देखिए। Rahul Gandhi ने कहा कि Pegasus का इस्तेमाल करके उनकी भी जासूसी की जा रही है। भाजपा की तरफ से कहा गया कि Rahul Gandhi के दिल और दिमाग में Pegasus बस चुका है, जबकि असली हकीकत यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने Pegasus मामले पर कहा था कि सरकार ने सहयोग नहीं किया। यह बात क्या बताती है?
क्या यह बातें एक ऐसी सरकार के लक्षण को नहीं दर्शाती हैं जिसका कामकाज देश के बदनामी का कारण बन सकता है? इसके अलावा ऐसे तमाम कार्यकर्ता हैं जिन पर गलत आरोप लगाकर जेल में बंद कर दिया गया है। लंबे समय से वह जेल में बंद हैं। संस्थाएं स्वतंत्र होनी चाहिए, मगर उनकी स्वतंत्रता मोदी सरकार के यहां गिरवी रख दी गई है। Global rule of law index के मामले में भारत छियाछठवें नंबर से खिसक करके पचहत्तरवें नंबर पर चला गया है। अगर इन तमाम पैमानों पर भारत पीछे खड़ा है तो खुशी के पैमाने पर आगे कैसे खड़ा हो सकता है? वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स के मामले में भारत एक सौ उनतालीस देशों के बीच में एक सौ छत्तीसवें नंबर पर मौजूद है। दक्षिण एशिया में केवल तालिबान शासित अफगानिस्तान ही भारत से पीछे है। विश्व की यह तमाम रिपोर्ट क्या बताती है? यह तमाम रिपोर्ट यही बताती है कि राहुल गांधी ने Cambridge में जो कहा उन बातों की पुष्टि स्थापित तथ्य और दुनिया की तमाम रिसर्च रिपोर्ट भी करती हैं। पूरी दुनिया उन खामियों के बारे में जानती है जिन खामियों का जिक्र राहुल गांधी ने Cambridge में अपने भाषण में किया। अगर इन खामियों से बदनामी होती है तो इसकी जिम्मेदारी राहुल गांधी की नहीं बल्कि मोदी सरकार की है। मोदी सरकार के कारनामों की है जिनकी वजह से भारत आज तमाम वैश्विक पैमानों पर पीछे खड़ा है। इन ग्लोबल आंकड़ों को सुनने के बाद कोई यह कह सकता है कि हर देश की अपनी अलग परिस्थिति होती है, उस हिसाब से वह प्रगति के पथ पर आगे बढ़ता है, इसलिए दूसरे देशों से तुलना करने की जरूरत नहीं। यह बात एक लिहाज से ठीक है, मगर उसी व्यक्ति से यह पूछना चाहिए कि अगर मोदी सरकार खुद को विश्वगुरु बताने पर तुली है तो क्या उसे सच का आईना नहीं दिखाया जाना चाहिए? अगर मोदी सरकार झूठ का डंका बजा करके सच को छुपाना चाहती है तो क्या वह देश का भला कर रही है? अगर सच बतला देने से देश पर हमला होने जैसा आरोप लगे तो क्या इसे देश को आबाद करने का तरीका कहा जाएगा या बर्बाद करने का? किसी देश का निर्माण इस बुनियाद पर टिका होता है कि उस देश के अगुआ यानी उसके नेता किस तरह की अभिव्यक्ति, चर्चा और प्रतिक्रिया को जन्म दे रहे हैं। भाजपा के साथ दिक्कत यह है कि वह हर जायज सवाल और आलोचना को देश पर हमला बता करके खारिज करती है। इससे देश का निर्माण नहीं होता बल्कि देश बर्बादी के रास्ते पर चलने लगता है। यहां समझने वाली बात यह भी है कि हर जायज सवाल और आलोचना पर देश पर हमला जैसे जुमले का इस्तेमाल भाजपा के प्रवक्ता इसलिए नहीं करते कि वह नासमझ हैं, बल्कि बहुत ही सोच समझकर इसलिए करते हैं ताकि देश में सवाल और आलोचना करने वालों के प्रति घृणा और नफरत का माहौल हमेशा बरकरार रहे, जिस पर अपनी चुनावी रोटी सेकी जा सके। एक लाइन में कहा जाए तो बात यह है कि हर जायज सवाल और आलोचना को देश पर हमला बताना देश प्रेमियों का नहीं बल्कि देश बर्बाद करने वालों का लक्षण है। और अंत में चलते चलते यह भी सोचना चाहिए कि कहीं ऐसा तो नहीं कि भाजपा को यकीन हो चला है कि हर सच को देश पर हमला कहकर जनता को बरगलाया जा सकता है। अगर भाजपा को यह यकीन हो चला है तो भारत के हर नागरिक के लिए यह खतरे की घंटी है कि उसकी मौजूदा सरकार उसे इतने हल्के में ले रही है और उसके देश को बर्बादी के रास्ते पर ले जा रही है। शुक्रिया।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।